चलो देखो, हमारे पास question है, क्या question है, if a equals to 5 minus 2, 6, 1, 7, 0, 8, minus 3, root 2, 3 by 5, 4, 9, then write, तमको लिखना क्या है, the number of rows in A, A में कितने rows है, number of columns in A, A में कितने columns है, order of the matrix A, matrix A का order क्या है, the number of all entries in A, कितने entries हैं A में यह हमको देखना है, और elements A, 2, 3, A, 3, 1, A, 1, 4, A, 3, 3, A, 2, 2, of A, A का यह सारे elements को हमको बताना है, ठीक है, तो चलो, सबसे पहले तो हमको क्या देखते हैं, कि किसी भी matrix में row क्या होता है, ठीक है, तो देखो row क्या होता है, जैसे देखो यह, इस तरह का line जैसे आए ना तुमारा, यह यह वाला जो ठीक है, और यह वाला क्या कहलाता है, column, यह वाला क्या कहलाता है, column, यह वाला क्या कहलाता है, column, ठीक है, तो कहने का मतलब हो रहा है, अगर हम pain को ऐसे रखने, तो यह row हो जाता है, और pain को ऐसे रखने, तो इस तरह का structure क्या हो जाता है, column हो जाता है, ठीक है, तो चलो देख रोज in a equals to देखो तो कितने रोज है हमारे पास एक रोज दो रोज तीन रोज तो कितने रोज है हमारे पास त्री रोज ठीक है चलो दूसरा देखो यहां पर दूसरा क्या है तुमारा 9.6 कितने हो गए कि वालम स्थमारे फिएन वालम स सट् stream可以 different कितने हो गए पेक्पावा में यह चार्य ऑपर उत केदुमें यह हैं कितने होग noir विमिद् the order of the matrix, अच्छा, matrix का order में क्या जानते है, number of row into number of column, ठीक है, तो order of matrix A, order of matrix A equals to, क्योंकि इसमें row क्या है, तुमारा, three rows है, और कितने four columns है, तो order कितना हो जाएगा, three by four, लिखते multiply हैं, बट पढ़ते क्या है, three by four, ठीक है, चलो, fourth में आते हम लोग, fourth क्या है, the number of all entries in A, A में कितने entries हैं, अगर ऐसे गिनोगे, तो देखो ऐसे गिन सकते हम लोग, कैसे, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, बट ऐसे नहीं गिनेंगे हम लोग, क्या करेंगे, अपने को पता है, number of rows कितने है, three, number of columns कितने है, four, बस दोनों को multiply क करेंगे, three, four, to twelve, तो क्या हो जाएगा, number of elements, number of elements के entries बोल दू, number of entries in A, ठीक है, A में कितने entries है, तो A में कितने entries हैं, तुम्हारे, three, four, जा, two, we которая, ठीक है, कितने entries हैं, चलो देखो अब question नमर कितना आते हम लोग 5, 5 में देखो क्या है, तो 5 में क्या है तुमारा element A23, देखो A23 क्या है तुमारे पास, A23, 23 का मीनिंग होता है, second row, third column, तो देखो second row की बात कर रहे हैं, यह first row, यह second row, second row आया third column, first column, second column, third column, तो कितना आ रहे हैं तुमारा second row, third column में element जो हुआ हूँ, तुमारा 8 है, कितना है, 8 है, ठीक है, फिर आपने हम लोग, A31, ठीक है, A31 मतलब क्या हो रहे है, A31 मतलब क्या हो रहे है, third row, first column, तो third row, first column, थोड़ा देखना ध्यान से, third row क्या है तुमारे पास, third row है, first row, second row, third row, य देखे हैं और इसमें फिर्स्ट कॉलम कॉन सा ये फिर्स्ट कॉ लो मुलिब्स कोलम का इलिमेंट कौन सा आ रहा है जारा है फिर्स टूट टू देखो अब देखो हम लोग आते हैं ए वन फूर ए वन फूर तो देखो ए वन फूर क्या है हमारा ए वन फूर वन फूर का मतलब हो गया फर्स्ट रू एंड फूर्थ कॉलम तो फर्स्ट रू यह रहा और फूर्थ कॉलम यह रहा ठीक है तो फर्स्ट रू फूर्थ कॉलम का इलमेंट कौन सा आ रहा है मेरा देख सब्सक्क करने करें दूरू मतबस नि हुपिंप सुद्ध सबस्था टोंब सेटन्स रोट डूलं सेकेंड को सब्सक्राइप वाइं तुमारा थेकें ये अनिमेन्ट एक नस Detals ए टू टू तो टू में देख लो क्या हो रहा है तुमारा ए टू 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 का मतलब क्या हो रहा है सेकेंड रो सेकेंड कॉलम तो फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम सेकेंड रो फर्स्ट रो सेकेंड रो यह रहा first column second column ये रहा तो ये वाला जो element है 0 ये second row और second column का element है तो ये क्या होगा तुमारा 0 ठीक है तो हमारा ये पहला सम्बन गया चलो देखो हमारे पास दूसरा question है क्या है दूसरा question write the order of the following matrices हमको ना matrices का order लिखना है तो जैसे कि हम लोगो पता है कि matrices का order होता है वो क्या होता है number of rows by number of column इसका मतलब हो गया कि number of rows into number of column लिखना होता है तो जैसे पहले का solution कि फास्ट में देखो order of order of a equals to a में देखो तो कितना है order of a a में कितना रोव है एक रोव दो रोव है order a में और कितने column है एक column 2 column 3 column 4 column तो हम लोगों को order में क्या लिखना है 3 rows है तो 3 by 4 लिखना multiply है पढ़ना by है तो order of a कितना आ गया 3 by 4 ठीक है अब चलो देखो दूसरा order of b order of b b का order ठीक है तो order of b देखो कितना है b में कितने रोव है एक रोव दो रोव तीन रोव है ठीक है और कितने column है एक column दो column है इसलिए इसमें कितने तीन रोव है और दो column है इसलिए इसका order हो गया 3 by 2 ठीक है चलो थर्ड देखते है थर्ड देखो क्या है हमारे पास थर्ड है c देखो तो एक रोव है और इसमें कितने column है एक column दो column तीन column और चार column ठीक है तो order of c order of c equals to order of c कितना आगया तुमारा एक रोव है और चार column है तो 1 by 4 ठीक है अच्छा हम लोग 4th में आते हैं ठीक है हम लोग 4th में आते हैं तो 4th में देखो क्या है तुमारा order of d order of d तो d का order देखो तो कितना है d में कितना है एक रोव है और दो column इसलिए order of d क्या हो गया 1 by 2, 5th में आ रहे हैं लोग, देखो तो 5th क्या है हमारे पास, 5th क्या है, 5th E है तुमारा, 3 row है, 1 row, 2nd row, 3rd row और 1 column है, तो order of E कितना हो रहा है तुमारा, order of E, E का order कितना आ गया तुमारा, E का order आ गया, 3 rows and 1 column, ठीक है, अच्छा, number 6, 6, 6 देखो हमारे पास कितना है, 6 क्या है तुमारा, F सिर्फ एक element है, इसमें एक ही row है और एक ही column है, ठीक है, तो चलो देखो, order of F, order of F, तो इसमें कितना है तुमारे पास, एक row और एक column है, ठीक है, समझ में आ गया है, चलो देखो, हमारे पास जो question है, if a matrix has 18 elements, अगर matrix में 18 elements हो, तो what are the possible order it can है, तो इसके कितने possible order होंगे, ठीक है, तो चलो देखो, जैसे कि हमको पता है कि अगर 18 elements है, तो किसी भी matrix में जो elements होता है, उसके possible order लोक कैसे निकालते हैं, तो अगर 18 elements है, तो 18 का जितना factor होगा, सारा ही क्या होगा, वो possible order होगा, ठीक है, तो जैसे कि माल लो इसमें 18 elements है तो 18 elements को arrange करना है तो हम लोग 18 का जो जो possible order होता है वो सारा क्या होता है उस matrix का possible order हो सकता है ठीक है तो solution देखो क्या दिया होगा है given number of elements number of elements in a matrix in a matrix is 18 number of elements in a matrix is 18 matrix में कितने elements है 18 elements है तो possible orders are possible order are क्या क्या हो सकता है possible order तो 18 का क्या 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 क पाइव के टेबल में भी एटीन नहीं आता है हाँ सिक्स के टेबल में आता है तो 16 इन्टू 3 इन्ट्री यह वी एकौर्शन हो सकता है और 7 के कह टेबल में नहीं आता है 12 के डेवल में आता है 12 मत mı और 2 कोलन यह भी तुमारा एक बार और भी क्या हो सकता है normal abz इतने भी पॉसिबल ओडर थे वह सारा हम जोग लिख दिए ठीक है इसमें खास बात क्या है कि तुम देखो हमेशा अगर मल्टिप्लाइ करोगे तो वन एटीन जा एटीन टू नाइन जा एटीन टू जा एटीन एटीन मतलब हमेशा मैट्रिक्स में जो कि देखरेठिस क्तिस स्टाइए cotton पर चाहिए इसका मतलब वंगोट एटीन कॉलम हoga तो दो गवारा unplảiने कोलारी एटीन कित्या कॉलम इसमें का तुमारा शिक्स थीम्रा इसमें का थो में राओनि थेwwाट 10 दो टू कॉलम तेकश्ण और और नम्र ओबाशिबल ओडर अगर पासिबल ओर्डर इक्वेस्टू कितने हैं 1 2 3 4 5 6 तो नंबर ओपासिबल ओडर कितने हो गए 6 हो ठीक है समझने आ गया होगा चलो देखो अगर क्या है कि मैट्रिक्स में 7 elements है तो उसके क्या क्या पासिबल ओडर हो सकते हैं तो फिर से वही बात है 7 elements है तो 7 elements को रो और column में अपने को arrange करना है तो देखो लिखते हैं solution solution number of elements number of elements in a matrix matrix में कितने elements है 7 elements है ठीक है तो number of possible order number of possible order of matrix r ठीक है अच्छा number of possible order matrix matrix का क्या क्या possible order हो सकता है तो simple बात है 7, 7 का एक prime number है इसके बस दुही factor होंगे एक तो होंगे 1 by 7 और दूसरा क्या होगा 7 by 1 इसलिए इसके कितने possible order हो सकते है दो possible order हो सकते है 1 by 7 और 7 by 1 मतलब 1 row 7 column पहला matrix और दूसरा 7 row 1 column दूसरा matrix ठीक है और अगर number of possible order तो ये आगया तुमारा और number of possible order का बात कर लो तो इसको जो है नहीं हम जो क्या कर लेंगे possible order बस लिख लो ये number card देते हैं लोग ठीक है तो possible order of matrix ये हो गया possible order of matrix number of possible order number of possible order of matrix matrix के number of possible order कितने हो जाएंगे 2 हो जाएंगे क्योंकि 2 ही matrix हमारा बन पाया ठीक है समझने आगे चलो देखो हमारे पास question क्या है construct 3 by 2 matrix whose elements are given by aij equals to 2i plus minus j ये है तुमारा ठीक है तो देखो सबसे पहले हमको एक matrix बनाना है कितने order का 3 by 2 order का matrix बनाना है ठीक है तो चलो हम लोग इसको बनाते हैं solution अच्छा given दिया हुआ जो है तुम्हारे पास क्या है तुम्हारे पास एक matrix A है मान लो aij equals matrix है और वो किस order का है 3 by 2 order का 3 by 2 order का अच्छा 3 by 2 order का matrix होने के बज़े से हम इसको क्या लिख पाएंगे हम इसको ऐसे लिख पाएंगे a11 a12 अब दोको आगे नहीं बढ़ पाएंगे 3rd row 2nd को लो हमारा जो matrix होगा वो ऐसा होगा ठीक है अब हमको क्या करना इसमें से सारा elements to find करना है कि सारा elements हमारा क्या क्या होगा तो चलो इसके लिए हमारे पास दिया हुआ है देखो तो elements का definition यहां दिया हुआ है since Aij Aij क्या है अपने पास 2i minus j ऐसा दिया हुआ है ठीक है तो therefore हम लोग सारा का value एक एक करके निकालेंगे A1 1 तो A1 1 क्या हो गया Aij के जिगा 1 J के जिगा 1 तो जहाँ जहाँ आई है वहाँ 1 डाल दे रहे है और जहाँ J है वहाँ भी 1 डाल दे रहे है तो 2 1 0 2 minus 1 कितना है 1 आगया A1 2 1 2 तो Aij के जिगा 1 डालना है J के जिगा 2 तो Aij के जिगा 1 डालेंगे तो 2 into 1 और J के जिगा 2 डालेंगे तो 2 1 जहाँ 2 minus 2 कितना बचा 0 फिर देखो A2 1 तो Aij के जिगा 2 डालना है J के जिगा 1 डालना है तो 2 into 2 माइनस जे के जिए क्या डालना है अपने को 1 to 1 तो 2 to जब 4 minus 1 कितना रहा है तुमारा 3 A 2 2 2 2 देखो I के जिए का 2 डालना है जे के जिए के भी 2 डालना है तो क्या रहा है तुमारा 2 into 2 I के जिए 2 डालना है minus J J के जिए 2 डालना है तो 2 to जब 4 4-2 कितना रहा है, 2 आ रहा है, ठीक है, फिर क्या रहा है, A2, 3, sorry, 2-3 तो है ने अपने पास, 3-1 ने, तो A3, 1, तो A3, 1 देखो क्या रहा है, IKJ का 3 डालना है, और JKJ का 1 डालना है, तो IKJ का 3 डालना है, IKJ का 3 डालना है, JKJ का 2 डालना है, तो IKJ का 3 डालना है, तो 2 इंटू 3 माइनस JKJ का 2, तो 3-2 जा, 6, 6 में 2 कितना बचा, 4 बचा, ठीक है, तो इस तरह से हम लोग यहां पर देख पाए, हमारे पास सारा का वैल्यू आ गया, A11, A12, A21, A22, A31, A3, तो सब आ गया, ठीक है, तो 10 हम लोग एक का वैल्यू लिख सकते हैं, एक का वैल्यू इब देखो तो क्या रहा है हमारे पास, A11, A11 के जगा 1 डालना, A12, A12, A12 के जगा 0 डालना, A21, A21 के जगा 3 डालना, A22, A21 के जगा 2 डालना, A31, A31 के जगा 5 डालना, और A32, A32 के जगा डालना, 4 डालना, यह जो हमारा, यह जो मैट्रिक्स निकालने के लिए बोल रहा था, यह हमारे पास, ठीक है, समझ में आ गया, चलो देखो, हमारा कुश्चिन क्या है, इसको एसे भी हम लोग स्वाल कर सकते हैं, मान लेते हैं, लेट, A इकोई टू, A, I, J, यह जो एलिमेंट्स को रिप्रेजेंट करता है, ओरर यहां दे देते हैं, 4 डालना, 4 डालना, तो इससे क्या पता चला, कि इस इंप्लाइज, एका वैल्यू कितना आ रहा है, हमको एक मैट्रिक्स निकालना है, जिसमें 4 डालना और 3 कॉलम, 4 डालन, 3 कॉलम, तो 4 डालन, A, 1, 1, A, 1, 2, A, 1, 3, A, 1, अच्छा, 3 कॉलम तक ही जाना है, तो अपने को 3 तक ही जाना, आगे नहीं जाना है, ठीक है, फिर देखो, सेकेंड रूह आ रहे हैं, हमलो, A, 2, 1, A, 2, 2, A, 2, 3, फिर थर्ड रो में आना है, A, 3, 1, A, 3, 2, A, 3, 3, अब फोर्थ रो में आना है, A, 4, 1, A, 4, 2, A, 4, 3, तो हमारा एक मैट्रिक्स आ गया, जिसमें देखो, चार रोज हैं, और तीन कॉलम्स है, तीनी 4 by 3 का हमारा मैट्रिक्स आ गया है, ठीक है, अब देखना है, इसका जो element कैसे defined है, since, element देखो क्या है, A, I, J equals to I by J, A, I, J equals to I by J, अब हम सारा का निकालेंगे एक एक करके, तो A, 1, 1, I, K, 1, J, K, 1, तो 1 by 1 कितना आ गया, 1 आ गया, A, 1, 2, I के जिगा 1, J के जिगा 2, तो A, J क्या है, 1 by 2 आ गया, ठीक है, अब A क्या है, A, 1, 3, 1 by 3 आ गया, ठीक है, अब फिर आगे देखो, यह तो आगे है तुमारे यहां पर, अब A, 2, 1, तो 2 by 1, कितना आ रहा है, 2 आ रहा है, A, 2, 2, तो 2 by 2, कितना आ जाये का, बन आ जाये, ठीक है, अब A, 2, 3, 2, 3 का मतलब क्या हो रहा है, I के जिगा 2, J के जिगा 3, तो कितना रहा है, 2 by 3, तो 2 by 3 का 2 by 3 ही रख जा, ठीक है, छलो आगे देखते हैं, A, 2, 3 तक हो गया मेरा, A 3 1 तो I के जिगा 3 J के जिगा 1 तो 3 by 1 3 हो गया A 3 2 I के जिगा 3 J के जिगा 2 तो 3 by 2 का तो 3 by 2 ही लिख देंगे हम लोग ठीक है यहाँ भी 2 by 3 ही रह गया था और A 3 3 तो 3 by 3 तो 3 by 3 कितना आ जाएगा 1 आ जाएगा A अब देखो 3 by 3 तक का हो गया कहानी अब यहाँ पे 4 1 तो I के जिगा 4 J के जिगा 1 तो 4 by 1 कितना होता है 4 होता है A 4 2 तो I के जिगा 4 आ रहा J के जिगा कितना आ रहा है 2 आ रहा है तो 4 by 2 कितना रहा है 2 आ गया A 4 3 आजके जिस और फौर आरा है जटा मैस्में मैट्रिक्स घ्याना मेट्रिक्स करें पिछु अब वद्वह करिक्श एक हैं सब्सक्राइब वन आ रहे एक टू थी देखो कितना रहे टू भाई थ्री आ रहे एक ट्री वन देखो कितना रहे थ्री आ रहे एक ट्री टू देखो कितना रहे थ्री वाई टू आ रहे एक ट्री त्री देखो कितना रहे वन आ रहे एक फोर वन देखो कितना रहे फोर आ रहे एक फोर टू द हमारे पास जो question है construct a two by two matrix whose elements are given by aij equals to i plus 2z to the power two by two ठीक है तो अपने वो construct करना matrix two by two का ठीक है तो चलो हम लोग solve करते हैं solution फेले माल लेते हैं let a equals to aij और यह two by two का हम लोग matrix ले ठीक है तो अगर two by two का matrix ले रहे हैं तो अब this place में क्या होगा दो रो और दो column होगा ठीक है तो क्या होगा तुमारा a equals to a11 a12 और a21 a22 हमारा यह matrix होगा अब अपने वो क्या करना है यह जो element है हमारा a11 a12 a21 a22 सब का value निकालना है ठीक है अपने पास ना देखो general element दिया हुआ होगा है तो since aij j equals to aij j देखो क्या है अपने पास i plus 2j का power 2 by 2 ठीक है तो हम लोग क्या करते हैं तो therefore सारा का value निकालते है a11 तो तो आई के जेखर पर 1 आ रहा है यह के जेखर पर भी 1 आ रहा है तो आई के जेखर 1 टू इंटू 1 का square by 2 ऐसा है तो देखो तो 1 2 1 जा 2 2 1 कितना है 3 3 का square क्या है 9 by 2 चलो फिर देखो a12 इसका value निकाल रहा है तो इस वाले element का तो आई के जेखर पर 1 है 2 और जे के जेखर पर कितना है 2 है तो square by 2 तो देखो उपर क्या रहा है 2 तो जब 4 4 1 5 5 का square कितना आ जाता है 25 by 2 चलो अब एक 21 देखते हैं यह 21 इस वाले element का वाले तो इस वार आई के जेखर 2 है जे के जेखर 1 है तो 2 प्लस आई के जेखर 2 2 into 1 का square by 2 इस वार देखो 2 1-2 2 plus 2 4 4 का square कितना 16 by 2 तो 16 by 2 कितना आ रहा है मारा 8 तो ठीक है फिर देखो a2 2 देखो तो ए 2 2 क्या हो रहा है तुमारा आई के जेखर 2 और जे के जेखर भी 2 whole square by 2 तो क्या आ रहा है तुमारा ध्यान से देखो 2 तू जा 4 4 2 6 6 का square कितना आ रहा है 36 by 2 36 by 2 कितना है 18 ठीक अब हमारे पास सारा value पता चल गया तो 10 A का value क्या रहा है हमारे पास तो A का value आ रहा है देखो A11 है 9 by 2 A12 है 25 by 2 A21 है 8 और A22 है 18 ठीक है यह हमारा answer है ठीक है चलो देखो हमारा question number 8 है construct a 2 by 3 matrices whose elements are given by Aij I minus 2J का whole square by 2 ठीक है तो थोड़ा देखो solution माले के let A equals to Aij 2 by 3 मतलब एक matrix जिसमें 2 रोज़वां और 3 कॉलम हो तो चलो इसको expand करते हैं तो एक को हम लोग कैसे लिख सकते हैं देखो 2 रोज तीन कॉलम चाहिए तो हम लोग लिखते हैं यहाँ पर element क्या हो जाए दो A11 A12 A13 क्योंकि हमारे पास तीन कॉलम है तो हमने तीन कॉलम तक लिखा और फिर क्या है तुमारा देखो सेकेंड रोज फर्स्ट कॉलम सेकेंड रोज सेकेंड कॉलम सेकेंड रोज थर्ड कॉलम ठीक है तो यह एक मैट्रिक्स लागिया हमारा तू बाइ ठीका चलो देखो इसका element defined क्या है Aij equals to i minus 2j का whole square by 2 ऐसा है तुम सारा elements का value निकालते हैं तो therefore A11 कितना आ रहे है IK1 डालो minus 2 into JK1 डालो square by 2 तो देखो 1 minus 2 minus 1 का square by 2 तो 1 का 1 का square 1 आ गया minus 1 का square 1 आ गया 1 by 2 A12 12 देखो क्या आ रहे IK1 2 into JK2 का whole square by 2 तो देखो कितना रहे 1 minus 4 तो minus 3 का square by 2 तो minus 3 का square क्या है 9 by 2 आ गया ठीक है A1 3 1 3 क्या हो रहे 1 minus 2 और JK2 कितना रहे है तुमारा 3 तो 3 का whole square by 2 तो देखो 1 minus 6 तो 1 minus 6 कितना होता है minus 5 तो minus 5 का square by 2 तो 25 by 2 आ रहे है ठीक है चलो A21 यहा तक तो आ गया मेरा अब A21 निकाल रहे है तो 21 क्या रहे है तुमारा 2 minus 2 into 1 का whole square by 2 I के जिखा 2 डाल दी है और JK2 देखो 1 डाल रहे है तो 2 minus 2 0 0 का square by 2 तो 0 का square 0 0 by 2 कितना आ गया जिरो आ गया तुमारा A22 तो 2 minus I के जिखा 2 2 into 2 का whole square by 2 देखो 2 2 अब माइनस 2 तू जा 4 तो 2 minus 4 minus 2 का square by 2 तो कितना आ रहे है यहाँ पे 2 तू जा 4 by 2 तो 4 by 2 तो 2 आ गया और finally last जो है तुमारा वो कितना है 2 3 है तो A23 तो देखो क्या आ रहे है तुमारा I के जिखा 2 और JK कितना आ रहे है तुमारा 3 का whole square by 2 तो यहाँ से कितना है 3 2 जा 6 6 में 2 minus हो रहे है कितना बच रहे है minus 4 तो minus 4 का square by 2 तो minus 4 का square 16 by 2 60 सिफ्टिंग्यीर सिफ्टिंग्या 2 कितना है एट ठीक है तो अब देखो तुमारा हमारे आफरा आधर तो देस क más då A hes to better CO lemon had you tell the coach यहां पर एवह 1 1 कितना है 1 जीन है 2 ए 1 2 कितना है 9 Ek ड़ा 2 his Mutoh 5 2 chronicking note a 21 कितना 008 23 titre 9 T typically यह मेरा थे क्षिर Zurich करें ने चलो देखो, हमारे पास question है, question number 9, construct a 3 by 4 matrices, matrix whose elements are given by aij equals to 1 by 2 modulus minus 3i plus j, हमको ये solve करना है, ठीक है? तो चलो देखो, सबसे पहले तो बास क्या है मारे पास? जो मारे पास matrix है, वो matrix क्या है? 3 by 4 का matrix अपने को बनाना है, तो मान लेते हैं कि 3 by 4 का matrix होता है, let a equals to aij 3 by 4, ठीक है? एक बड़ा से matrix बने गई है, तो देखो 3 by 4 का matrix बना रहे हैं, तो this implies a equals to 3 by 4 का matrix मतलब 3 row चलेगा और 4 कॉलम आएंगे, ठीक है? तो 3 row a11, a12, a13, a14, ठीक है? तो इसमें 4 कॉलम आने वाले हैं, और देखो, ये तो 1st row हुआ, 2nd row क्या हो जाएगा? a21, a22, a23, a24, और 3rd row क्या आएगा? a31, a32, a33, a34, ठीक है? तो ये हमारा क्या है? मैट्रिक्स आगया, है न? तो चलो अब इसको हम लोग solve करते हैं, हमारे पास क्या है? since a i j जो है, वो है 1 by 2, modulus of minus 3i plus j, तो हम सारा का value निकालते हैं, एक एक करके, ठीक है? एक एक करके हम लोग value निकालते हैं इसका, तो देखो value निकालते हैं इसका, तो therefore a11, सबसे पहले 11 का value निकालते हैं, तो 1 by 2, minus 3 into 1, और j का value भी क्या अपना? 1 है, तो 1 by 2, modulus of minus 3 into 1, minus 3 plus 1, तो minus 3 plus 1 क्या रहा है? minus 2, और mode से कोई भी चीच को बाहर निकालते हैं, तो वो positive हो जाता है, तो यह 2 आ गया, तो क्या रहा है तुमारा 2, 2 कटके 1 आ जाएगा, a12, देखो चो कितना आ जा 2, तो क्या रहा है तुमारा 1 by 2, और minus 3 into 1, तो minus 3 हो जाएगा, plus 2 तो minus 1 आ जाएगा, तो minus 1, तो minus 1, तो 1 by 2 into 1, तो कितना रहा है तुमारा 1 by 2, ठीक है, a13 का बात करते हम लोग, तो 1 by 2, minus 3 into 1, plus 3, तो minus 3 plus 3, कितना आ जाएगा, 0 आ जाएगा, तो 1 by 2 into 0, तो यह finally क्या आ गया, जीरो आगया, अब A14 A14, तो 14 में 1 by 2, minus 3 into 1, plus 4, ठीक है तो minus 3, plus 4, तो 1 आ रहा है, तो 1 by 2 अब मॉडलस के अंदर 1, तो ये तो 1 by 2 into 1 ही होगया, तो actually 1 by 2 ही आ रहा है, ठीक है अब हम लोग पहला रोह का सारा एलिमेंट निकाले है अब देखो second रोका निकालते हैं A2 1 तो 1 by 2 minus 3 into 2 plus 1 आ रहा है तो 1 by 2 modulus गंदर minus 6 3 to the 6 minus 6 plus 1 तो minus 5 तो 1 by 2 into 5 तो कितना आ रहा 5 by 2 A2 2 तो 1 by 2 minus 3 into 2 plus 2 तो 1 by 2 modulus गंदर देखो minus 3 to the minus 6 plus 2 कितना रहा है minus 4 तो 1 by 2 into 4 तो क्या हो जागा यह कटके 2 आ जागा और A 2 3 तो 1 by 2 और आई के जेगा कितना एत्मारक 2 है तो minus 3 into 2 plus 3 तो यह क्या रहा है 1 by 2 अच्छा minus 3 2 जा 6 6 में 3 गया क्या बचा minus 3 तो यह कितना है 1 by 2 into 3 तो एक्छुली यह आ रहा है A3 1 तो क्या रहा है 1 by 2 minus 3 into 3 plus 1 तो कितना आ गया तमारा ध्यान से देखो यह आपर 9 आ गया 9 तो minus 9 plus 1 minus 8 1 by 2 minus 8 ठीक है तो 1 by 2 minus 8 आ रहा है अच्छा minus 8 बहार आएगा तो 1 by 2 into 8 आ जाएगा और इसकी value कितनी आएगी 4 आ जाएगी ठीक है उसी तरह A3 2 जलते हैं लोग तो A3 2 1 by 2 minus 3 into 3 plus 2 तो कितना आएगा 1 by 2 हम होडलेस करना दा 3 3 गा 9 9 में 2 कितना बचा minus 7 तो 1 by 2 into 7 आ रहा है अच्छा तो हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं 7 by 2 इसको हम लोग क्या लिख दिए 3 जा रहा है तो कितना बच रहा है 6 तो minus 6 तो 1 by 2 into 6 ये कटकर कितना आजाएगा 3 आजाएगा ठीक है और finally A34 minus 3 into 3 plus 4 तो 1 by 2 minus 9 में 4 करेगे तो कितना आजाएगा minus 5 तो ये कितना रहा है 1 by 2 into 5 1 by 2 into 5 तो finally ये कितना रहा 5 by 2 आ रहा है 5 by 2 आ रहा है तो 10 अब जो हमारे पास matrix है वो देखो क्या matrix आ रहा है 3 by 4 का matrix जो हमको लिखना है अब देखो क्या आ रहा है तुमारा 3 by 4 का matrix वो यह आ रहा है थोड़ा देखो ध्यान से A11, A11 देखो कितना है? 1 है A12 देखो कितना है? 1 by 2 है A13 कितना है? 0 है A14 कितना है? 1 by 2 है फिर देखोट A21 कितना है? 5 by 2 है A22 कितना है? 2 है A23 कितना है? 3 by 2 है A24 कितना है? 1 है A31 कितना है 4 है A32 कितना है 7 by 2 है A33 कितना है 3 है और A34 कितना है 5 by 2 है ठीक है यह हमारा answer है ठीक है चलो इसको note कर लो